आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023-24 में अर्थव्यवस्था के विकास की दर क्या होगी? तो ये छः प्रतिशत से लेकर छः दशमलव आठ प्रतिशत के मध्य रहने का अनुमान जो है वो व्यक्त किया गया है। आगे चलते हैं, भारत में पहला आर्थिक सर्वेक्षण कब प्रस्तुत किया गया था? तो ये आपका उन्नीस सौ पचास इक्यावन, उन्नीस सौ पचास इक्यावन में इसको प्रस्तुत किया गया था। देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण एक वार्षिक दस्तावेज है, इसे वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। वित्त मंत्रालय जो आर्थिक विभाग है उसके द्वारा इसको जारी किया जाता है। भारत में पहला आर्थिक सर्वेक्षण वर्ष उन्नीस सौ पचास इक्यावन में प्रस्तुत किया गया था और वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ तक इसे केंद्रीय बजट के साथ पेश किया जाता था। इसके बाद इसे बजट से अलग कर दिया गया, मतलब एक दिन पहले इसको प्रस्तुत किया जाता है। आगे बात करते हैं आर्थिक सर्वेक्षण के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से असत्य कथन है। तो असत्य कथन हमें बताने हैं। तो इसमें देखिए, पहला, इसे वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा तैयार किया जाता है, सही है। इसे प्रायः संसद में बजट पेश किए जाने से एक दिन पूर्व प्रस्तुत किया जाता है, ये भी सही, दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, डी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2023 से 2027 तक कितने पीएम श्री स्कूलों का निर्माण किया जाएगा? तो कुल 14,500 से अधिक पीएम श्री स्कूलों का निर्माण किया जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार राजकोषीय घाटे का सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी का कितना प्रतिशत रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है या अनुमान लगाया गया है कि आपकी जो राजकोषीय घाटा है अर्थात जो फिस्कल डेफिसिट है वो कितनी रहेगी जीडीपी की, तो ये 6.4 परसेंट, सिक्स पॉइंट फोर परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। आगे बढ़ते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार दिसंबर 2022 तक भारत का विदेशी मुद्रा भंडार कितना था? तो ये पाँच सौ तिरसठ बिलियन डॉलर, पाँच सौ तिरसठ बिलियन डॉलर था। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु 50 करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। यह विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा कहाँ पर? तो उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में इसको स्थापित किया जाएगा। देखिए, इसका नाम जो है याद रखिएगा, महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2022 के अनुसार कितने वर्षों में 22,000 मेगावाट विद्युत उत्पादन क्षमता का लक्ष्य रखा गया है? तो पाँच वर्षों में, आगामी पाँच वर्षों में रखा गया है। अगला है उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में उत्तर प्रदेश खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2022 के क्रियान्वयन हेतु कितने करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है? तो 100 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। अगला है उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में से किस एक स्थान पर centre of excellence for honey की स्थापना के लिए 10 करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है? तो सहारनपुर में। कहाँ पर? सहारनपुर में। अगला है उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में से किस एक स्थान पर माटी कला टेराकोटा प्रशिक्षण एवं फैसिलिटी सेंटर की स्थापना प्रस्तावित है? तो लखनऊ में। कहाँ पर? लखनऊ में। अगला है उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 का कुल आकार कितना रहा है? तो ये छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ बयालीस दशमलव चार तीन करोड़ रुपए। तो यह आंकड़ा याद जरूर याद रखिए कि छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ तिरालीस दशमलव चार तीन करोड़ रुपए रहा है। और इस बजट में बत्तीस हज़ार दो सौ सॉरी, बत्तीस हज़ार सात सौ इक्कीस दशमलव नौ छः करोड़ रुपए की नई योजनाएँ अनुमानित हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार ऑपरेशन कायाकल्प के लिए 100 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। यह ऑपरेशन किससे संबंधित है? तो यह प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों को स्मार्ट विद्यालयों के रूप में विकसित करने से संबंधित है। अगला है आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार पहले अग्रिम अनुमान 2022-23 के अनुसार कृषि और संबंधित, संबंधित गतिविधि की विकास दर होगी कितनी होगी? तो तीन दशमलव पाँच प्रतिशत, तीन दशमलव पाँच प्रतिशत। ई श्रम पोर्टल का प्रयोग किसके डेटाबेस के पंजीकरण के लिए किया जाता है? तो असंगठित श्रमिकों के, असंगठित श्रमिकों के डेटाबेस के लिए। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 में उल्लिखित world economic outlook, outlook report किसके द्वारा जारी की जाती है? तो इसको आईएमएफ, आईएमएफ के द्वारा जारी किया जाता है। अगला है आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2021-22 में कृषि क्षेत्र के लिए संस्थागत ऋण कितना हो गया है? कितना हो गया है? तो ये आपका अट्ठारह दशमलव छः लाख करोड़, अट्ठारह दशमलव छः लाख करोड़ रुपए हो गया है। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2030 तक भारत में गैर जीवाश्म, गैर जीवाश्म ईंधन से, मतलब कोयले इत्यादि को छोड़ करके गैर जीवाश्म ईंधन से स्थापित विद्युत क्षमता कितनी हो जाएगी? तो ये 500 गीगावाट, 500 गीगावाट हो जाएगी। आगे चलते हैं तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इसमें जो है आपका 40 परसेंट की मतलब स्थापित क्षमता, एक सेकंड, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार भारत में वर्ष 2030 से पहले गैर जीवाश्म ईंधन से 40 प्रतिशत, कितनी? 40 प्रतिशत स्थापित विद्युत क्षमता का लक्ष्य प्राप्त कर लिया है और 2030 तक गैर जीवाश्म स्थापित क्षमता 500 गीगावाट से अधिक होने की संभावना है। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार लाइफ का अर्थ क्या है? लाइफ का अर्थ है पर्यावरण हेतु जीवन शैली, पर्यावरण हेतु जीवन शैली, life style for the environment. इसके अनुसार U N F triple C के कॉप ट्वेंटी सिक्स के अवसर पर, जो कि ग्लासगो में हुआ था दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस में, ग्लासगो जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए लोगों को व्यक्तिगत रूप से शामिल करने के लिए लाइफ अभियान का शुभारंभ किया गया भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा। अगला है आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2021-22 में देश में खाद्यान्न, खाद्यान्न उत्पादन कितना रहा है? तो ये तीन सौ पंद्रह दशमलव, तीन सौ पंद्रह दशमलव सात मिलियन टन रहा है। आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार वर्ष 2022 के दौरान शीर्ष तीन प्रेषण प्राप्तकर्ता देश, जो बाहर से पैसा आता है उसको प्राप्त करता देश कौन से रहे हैं? तो ये आपके भारत नंबर एक पे, मैक्सिको दूसरे पे, चीन तीसरे पे रहा है। अगला है आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2005-6 और 2019 से 21 के बीच कितने लोग गरीबी रेखा से बाहर निकल चुके हैं? तो 41 करोड़ से अधिक लोग, 41 करोड़ से अधिक लोग जो हैं वो गरीबी रेखा से बाहर निकल चुके हैं। अगला है आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार मार्च 2022 तक भारत में कुल टेली डेंसिटी कितनी थी? टेली डेंसिटी मतलब प्रति 100 लोगों पर टेलीफोन कनेक्शन की संख्या, ये कितनी रही है? 84.8 परसेंट, एट्टी फोर पॉइंट एट परसेंट थी। अगला है क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारत द्वारा कोविड टीकाकरण अभियान में वैक्सीन की कितनी खुराक का उपयोग किया गया? तो दो बिलियन से अधिक, दो बिलियन से अधिक खुराक का इस्तेमाल किया गया। अगला है क्वेश्चन नंबर 25, आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023 में स्वास्थ्य क्षेत्र पर सरकार का बजट खर्च जीडीपी के कितने प्रतिशत रहा है? तो ये जीडीपी का 2.1 परसेंट, टू पॉइंट वन परसेंट रहा है। आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार विश्व स्तर पर मोबाइल फोन निर्माण में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो भारत का दूसरा स्थान रहा है। ठीक है, भारत का दूसरा स्थान रहा है। हाउस प्राइस इंडेक्स के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पे दो कथन दिए गए, बताना इनमें से कौन सा सही है। तो देखिए, यह राष्ट्रीय आवास बैंक एनएचबी द्वारा जारी एक त्रैमासिक रिपोर्ट है। तो देखिए, ये आपका जो है त्रैमासिक रिपोर्ट नहीं है, एक सेकंड, नहीं नहीं, ये त्रैमासिक है, परंतु ये जो है भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा के द्वारा जारी किया जाता है, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है, ना कि राष्ट्रीय आवास बैंक के द्वारा। पहला गलत हो गया। दूसरा, इसकी गणना सभी मिलियन प्लस शहरों के लिए की जाती नहीं। इसके लिए जो गणना होती है वो 10 प्रमुख शहरों मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, बेंगलुरु, लखनऊ, अहमदाबाद, जयपुर, कानपुर और कोच्चि के लिए एक त्रैमासिक प्रकाशन है। और इसके लिए जो गणना का जो आधार वर्ष है वो क्या है? दो हज़ार, दो हज़ार दस, दो हज़ार ग्यारह है। तो यहाँ पे दोनों कथन गलत हो गए, तो डी ऑप्शन अगला है। कर प्राप्तियों में निम्नलिखित प्रवृत्तियों पर विचार करें। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा या से गलत है। पहला, 2022-23 में सकल कर प्राप्तियों में पिछले वर्ष की तुलना में काफ़ी वृद्धि हुई है। नहीं, सकल कर प्राप्तियों संशोधित अनुमान में पिछले वर्ष की तुलना में 2022-23 में थोड़ी गिरावट आई है। तो पहला कथन आपका गलत हो गया। दूसरा, बजट 2023-24 में प्रत्यक्ष कर संग्रह अप्रत्यक्ष कर संग्रह से अधिक अनुमानित है। प्रत्यक्ष कर जो है वो अप्रत्यक्ष कर से अधिक अनुमानित है, ये सही है आपका। तो पहला वाला गलत हो गया, ए ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं, 29। देखिए, पूंजीगत व्यय पूंजीगत व्यय के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, बताना इनमें से कौन सा या से सही है। तो पहला, केंद्र का कैपेक्स पिछले पाँच वर्षों में लगातार बढ़ा है। केंद्र का कैपेक्स जीडीपी के 1.7 परसेंट के दीर्घकालिक औसत से वित्त वर्ष 2022 में जीडीपी के 2.5 परसेंट तक लगातार बढ़ा। तो पहला कथन सही हो गया। दूसरा, पूंजीगत संपत्ति के निर्माण के लिए राज्यों को दी जाने वाली अनुदान सहायता हालाँकि पिछले वर्ष की तुलना में 2022-23 में घट गई है। नहीं, ये 2022-23 की तुलना में क्या हो गई है, दो हज़ार दो हज़ार बाईस इक्कीस बाईस में ये 2.4 थी और ये बढ़ करके two point three point three हो गई है, तो बढ़ गई है ना। तो पहला सही, दूसरा गलत, ए ऑप्शन। अगला है capital to risk weighted asset ratio C R A R के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे तीन कथन दिए गए हैं, बताना इनमें से कौन सा सही है। आरबीआई ने अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के लिए 12 परसेंट का सी आर ए आर अनिवार्य किया है। तो देखिए इसमें आपका 12 परसेंट का नहीं है, ये 8 परसेंट का, बेसल नॉर्म थ्री में 8 परसेंट का किया गया है। तो यहाँ पे पहला गलत हो गया। दूसरा, फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए सी आर ए आर स्वस्थ बना हुआ है, ये आपका कथन सही है, ये 16 परसेंट पर मजबूत बना हुआ है। आगे चलते हैं। तीसरा जो है, यह न केवल क्रेडिट जोखिम बल्कि बाजार और परिचालन जोखिमों के लिए भी खाता है। सही है। देखिए capital to risk weighted asset ratio C R A R bank की पूंजी का उसके जोखिमों से अनुपात है। C R R C R A R की गणना बैंक की पूंजी को क्रेडिट जोखिम, परिचालन जोखिम और बाजार जोखिम के लिए कुल जोखिम भार भारित संपत्ति से विभाजित करके की जाती है। तो यहाँ पे पहला गलत है, दूसरा तीसरा सही है, बी ऑप्शन। पीएम श्री योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा से या गलत है, कौन सा या से गलत है। पहला, यह फाइनेंशियल ईयर 2023 से फाइनेंशियल 2027 के बीच देश भर में 14,500 से अधिक स्कूलों के उन्नयन और विकास के लिए केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। तो देखिए नहीं, पी, जो पीएम श्री योजना, इसका पूरा नाम है PM school for rising India. वित्तीय वर्ष 2022 से वित्तीय वर्ष 2027 के बीच, यहाँ 2023 नहीं है, 2022 से 2027 के बीच 14,500 से अधिक स्कूलों के उन्नयन और विकास के लिए केंद्र प्रायोजित योजना है। तो इसलिए पहला गलत हो गया। दूसरा, यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत निर्धारित शिक्षा शास्त्र के अनुसार नए स्कूलों की स्थापना करेगा। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत निर्धारित शिक्षा शास्त्र के अनुसार मजबूत चयनित स्कूलों को सॉरी, मौजूदा चयनित स्कूलों को और मजबूत करना है। मौजूदा चयनित स्कूलों को मजबूत करना है या नए स्कूलों की स्थापना नहीं करेगा। तो पहला दूसरा दोनों गलत हैं, तो सी ऑप्शन अगला है। 32 नंबर क्वेश्चन, बजट 2023-24 में लॉन्च किया गया आत्मनिर्भर स्वच्छ संयंत्र कार्यक्रम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये आपका बागवानी फसलों से संबंधित है। आत्मनिर्भर स्वच्छ संयंत्र कार्यक्रम ये बागवानी फसलों से संबंधित है। अगला है 33 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, 33 नंबर क्वेश्चन। अगला है शहरी बुनियादी ढांचा विकास कोष, शहरी ढांचा सॉरी शहरी बुनियादी ढांचा विकास कोष यू आई डी एफ के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो यहाँ पर देखिए दो कथन दिए गए हैं। पहला बताना इसमें कौन सही है। पहला, इसका उपयोग सार्वजनिक एजेंसियों द्वारा टीयर टू और टीयर थ्री शहरों में शहरी बुनियादी ढांचा तैयार करने के लिए किया जाएगा। ये कथन आपका सही है। दूसरा, इसका प्रबंधन National Bank for Financing Infrastructure and Development N B I F D द्वारा किया जाएगा। नहीं, इस कोष का प्रबंधन राष्ट्रीय आवास बैंक, राष्ट्रीय आवास बैंक एन एच बी द्वारा किया जाएगा। तो यहाँ पर पहला सही, दूसरा गलत है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, बजट 2023-24 में में प्रावधान के अनुसार यूनिटी मॉल किसके प्रचार और बिक्री से जुड़ा है? यूनिटी मॉल जो है O D O P, one district one product, G I उत्पाद और हस्तशिल्प से संबंधित है। अगला है बाजरे की खेती के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा या से सही है। बाजरा को अंकुरण के लिए 30 से 40 डिग्री सेल्सियस से लेकर गर्म तापमान की आवश्यकता होती है। नहीं, कितनी होती है? 20 से 30 डिग्री सेल्सियस। अधिकांश बाजरा का मौसम कम होता है और उन क्षेत्रों में अच्छी तरह से उगाया जा, जा सकता है जहां अन्य फसलें नहीं उग पाती हैं। तो यहाँ पर आपका जो 30-40 है ये 20 से 30 डिग्री है, तो पहला गलत हो गया। दूसरा, कर्नाटक भारत में रागी का अग्रणी उत्पादक है। ये कर्नाटक रागी का सबसे बड़ा उत्पादक है, सही है। और इसके बाद तमिलनाडु का स्थान है। रागी के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण अन्य राज्य हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल, सिक्किम, झारखंड और अरुणाचल प्रदेश हैं। तो पह, पहला गलत है, दूसरा सही है। तीसरा, भारत दुनिया में बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक और साथ ही सबसे बड़ा निर्यातक है। तो ये आपका सही नहीं है। क्यों? देखिए बजट 2023-24 में भारत को श्री अन्न, मतलब ये जो बाजरा है, मोटे अनाज है, इनको श्री अन्न कहा गया है, के लिए एक वैश्विक केंद्र बनाने का प्रावधान किया गया। भारत दुनिया में मोटे अनाजों का सबसे बड़ा उत्पादक है और दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक। उत्पादक तो सबसे बड़ा परंतु निर्यातक दूसरे नंबर का है। तो यहाँ पर पहला और तीसरा गलत है, दूसरा सही है, बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है बजट 2023-24 में पीएम प्रणाम, पीएम प्रणाम की परिकल्पना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसकी परिकल्पना जो है वैकल्पिक उर्वरकों और रासायनिक उर्वरकों के संतुलित उपयोग को बढ़ावा देने से संबंधित है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं। थर्टी सेवन नंबर, कृषि के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर द्वारा निम्न से कौन सी सूचनाएँ, सूचना सेवाएँ प्रदान की जाती हैं? कृषि के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर द्वारा, तो देखिए इससे फसल योजना और अनुमान, मार्केट इंटेलिजेंस, कृषि आदानों तक पहुंच, क्रेडिट संवितरण और आपका बीमा। भंडारण की सुविधा इसके द्वारा नहीं दी जाती है, भंडारण की सुविधा इसके द्वारा नहीं आती है। तो यहाँ पर C option one two three four six. अगला है सिकल सेल एनीमिया पर निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन यहाँ पर दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा या से सही है। पहला, यह एक अनुवांशिक विकार है जिसमें लाल रक्त कोशिकाएं शिकल या चंद्रमा के आकार की हो जाती हैं और असामान्य हीमोग्लोबिन कारण समय से पहले मर जाती हैं। तो पहला वाला सही है। दूसरा, भारत ने 2045 तक इसे खत्म करने के लिए एक मिशन शुरू किया, 2045 में 2047 तक खत्म करने के लिए। पहला सही, दो, दूसरा गलत। उन्मुक्त परियोजना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो उन्मुक्त परियोजना आदिवासी क्षेत्रों में सिकल सेल रोग का उन्मूलन करने से संबंधित है। देखिए 19 जून को विश्व सिकल रोग S C D world sickle cell disease दिवस मनाने के लिए जनजाति कार्य मंत्रालय मंत्रा सॉरी जनजाति मामलों के मंत्रालय ने झारखंड और छत्तीसगढ़ के आदिवासी जिलों में सिकल सेल रोग की स्क्रीनिंग और समय पर प्रबंधन को मजबूत करने के लिए उन्मुक्त परियोजना के तहत मोबाइल वैन को हरी झंडी दिखाई है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 22 दिसंबर 2008 को एससीडी अर्थात सिकल रोग, सिकल सेल रोग को एक सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या के रूप में मान्यता देने के लिए संकल्प, एक संकल्प अपनाया था। अगर, अगला है अपर भद्रा परियोजना के पर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा गलत है। तो देखिए <clears throat> यह कर्नाटक के मध्य क्षेत्र में कृष्णा नदी पर एक लिफ्ट सिंचाई परियोजना है। ये कर्नाटक के मध्य क्षेत्र में, तो इसमें हमें गलत बताना है कौन सा गलत है। एक सेकेंड, एक सेकेंड। तो यहाँ देखिए जो पहला कथन है कि यह कर्नाटक के मध्य क्षेत्र में, तो कर्नाटक के मध्य क्षेत्र में तो है परंतु कृष्णा नदी पर नहीं है, ये तुंगा नदी पर है। ठीक है, इसमें तुंगा नदी से ये जो है जल जो है मौजूदा भद्रा जलाशय में पानी उठा के डाला जाएगा। तो यहाँ पर पहला गलत कथन गलत हो गया। दूसरा, इसे 2022 में राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा प्रदान किया गया, सही है। राष्ट्रीय परियोजना योजना के तहत केंद्रीय सहायता केवल सिंचाई और पेयजल संबंधित परियोजनाओं के शेष कार्य घटक पर दी जाती है। ये दोनों कथन आपके सही हैं। तो गलत कौन सा है? पहला, ए ऑप्शन। अगला है क्वेश्चन नंबर 41 देखते हैं। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों इमर्स पर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे तीन कथन दिए गए हैं, तीन।
और बताना है कौन सा सही है। पहला, दूरस्थ क्षेत्रों में आदिवासी छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए वर्ष दो हज़ार दो तीन में इनकी स्थापना की गई थी। नहीं, इनकी स्थापना जो है आपका उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में की गई थी। तो पहला गलत हो गया। दूसरा, यह कम से कम दो हज़ार बीस हज़ार अनुसूचित जनजातियों की आबादी वाले प्रत्येक उप जिले में स्थापित है, जो उस क्षेत्र की कुल जनसंख्या का पचास परसेंट होना चाहिए। ये सही है। तीसरा, ये school state education society for tribal student S E S T S द्वारा चलाए जाते हैं, जो बदले में national education society for tribal student N E S T S द्वारा प्रबंधित किए जाते हैं। तो पहला गलत है, दूसरा तीसरा आपका सही है, B option. Water aerodrome, water aerodrome के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन यहाँ पर दिए गए, बताना इनमें से कौन सा गलत है। पहला, यह खुले पानी का एक क्षेत्र है जिसका उपयोग सी प्लेन के साथ साथ उभयचर विमानों द्वारा उतरने और उड़ान भरने के लिए किया जाता है। सही है। वर्तमान में भारत में दो ऑपरेशनल वाटर एरो एरोड्रोम हैं, ये भी आपका सही है। ठीक है, देखिए एक जो है आपका स्टैचू ऑफ यूनिटी सरदार सरोवर बांध और दूसरा साबरमती रिवर फ्रंट अहमदाबाद में। तो यहाँ पे आपके दो के दोनों कथन सही हैं, कोई गलत नहीं है, तो डी ऑप्शन। अगला है, राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन पर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर आपके दो कथन दिए गए हैं। पहला है, इसका उद्देश्य 2030 तक प्रतिवर्ष 5 M M T million metric ton की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता विकसित करना है, इसका उद्देश्य। तो ये कथन सही है 2030 तक। दूसरा, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय इसके कार्यान्वयन के लिए नोडल मंत्रालय है। तो देखिए, नवीन और नवीकरणीय, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय इसके कार्यान्वयन के लिए नोडल मंत्रालय, ना कि पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। तो पहला सही, दूसरा गलत है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, question number forty, forty four देखते हैं, फोर्टी फोर देखते हैं। साइट योजना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो साइट योजना जो है ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन से संबंधित है। हरित हाइड्रोजन संक्रमण कार्यक्रम के लिए रणनीतिक हस्तक्षेप साइट राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन की एक उप, उप योजना है। यह इलेक्ट्रोलाइजर के घरेलू निर्माण को निधि देगा और हरित हाइड्रोजन का उत्पादन करेगा। क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं, निम्नलिखित मानदंडों पर विचार कीजिए। छह मानदंड दिए गए हैं, छह मानदंड दिए गए हैं और बताना है एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम के तहत निम्नलिखित में से कौन से प्रदर्शन संकेतक हैं, कौन से प्रदर्शन संकेतक हैं। तो इसमें देखिए, स्वास्थ्य और पोषण, कृषि, वित्तीय समावेशन, बुनियादी ढांचा और कौशल विकास। बिजली नहीं है इसमें, बिजली नहीं है, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जवाबदेही, जवाबदेही और पारदर्शिता बढ़ाने के लिए बजट 2023-24 में निम्नलिखित पहलों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित पहलों पर, तो यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं और बताना है कौन सा सही है।
पहला, विवाद से विश्वास प्रथम, सरकार एवं सरकारी उपक्रमों के संविदात्मक विवादों के आसान समाधान के लिए है। तो यहाँ पर देखिए पहला कथन गलत है। बजट 2023-24 में सरकार ने विश्वास आधारित शासन को आगे बढ़ाने के लिए बयालीस केंद्रीय बयालीस केंद्रीय अधिनियमों में संशोधन के लिए जन विश्वास जन विश्वास विधेयक पेश किया है। विवाद से विश्वास प्रथम जो है ये एमएसएमई के लिए कम कड़े अनुबंध निष्पादन के लिए है। जो दूसरा है विवाद से विश्वास, विवाद से विश्वास, ये जो है जो दूसरा वाला है विवाद से विश्वास द्वितीय, इस सरकार के अनुबंध संबंधी विवादों के आसान निपटान के लिए है और सरकार और उपक्रम के। तो यहाँ देखिए ये पहले के लिए है, ये दूसरे के लिए है, ये अपोजिट है, इसलिए दो के दोनों यहाँ पर गलत हैं, तो डी ऑप्शन। अगला है क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं। मासिक आय योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहाँ पर चार चीज़ें दी गई हैं, बताना है कौन सा सही है। तो देखिए, यह एक डाक जमा लघु बचत योजना सही है, इसमें 10 साल से ज़्यादा उम्र का कोई भी व्यक्ति निवेश कर सकता है, ये भी सही है। एनआरआई को भी इसमें निवेश करने की अनुमति है नहीं, एनआरआई को इसमें निवेश की अनुमति नहीं दी गई है। समान परिपक्वता वाले बेंचमार्क सरकारी बॉन्ड में उतार चढ़ाव के अनुरूप तिमाही आधार पर ब्याज दरें निर्धारित की जाती हैं, ये भी सही है। तो यहाँ पे केवल कथन तीसरा वाला जो है वो सही नहीं, एनआरआई वाला, एनआरआई वाला सही नहीं है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48, पीएम आवास योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर हमें चुनना है। तो देखिए, यह केवल आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, ईडब्ल्यूएस और निम्न आय वर्ग के परिवारों को किफायती घर उपलब्ध कराता है, नहीं। देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना एक सरकारी पहल, इसका उद्देश्य 31 मार्च 2022 तक 2 करोड़ अर्थात 20 मिलियन घर बनाने का लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए शहरी गरीबों को किफायती घर उपलब्ध कराना है। योजना के दो मूल घटक हैं, प्रधानमंत्री शहरी गरीबों के लिए आवास योजना शहरी और ग्रामीण गरीबों के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण है। ठीक है, यहाँ पर जो पहला कथन है वो सही नहीं है। लाभान्वित के लिए क्या होना चाहिए? आर्थिक कमजोर वर्ग भी हो सकता है, निम्न आय वर्ग वाला हो सकता है, मध्यम आय वर्ग का हो सकता है, मध्यम आय वर्ग का भी व्यक्ति इसमें हो सकता है। तो यहाँ पर पहला वाला जो कथन है आपका वो सही नहीं है। दूसरा, हालाँकि पहले लॉन्च की गई पीएम आवास योजना शहरी पीएम आवास योजना ग्रामीण से काफ़ी पीछे है।
ये कथन आपका सही, ये कथन जो है आपका सही है। नवीनतम आंकड़ों के अनुसार प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की पूर्णता दर जो है वो 67.72 परसेंट है, जबकि प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी योजना जो दो एक साल पहले शुरू की गई थी ग्रामीण वाले से, वो 50 परसेंट इसकी पूर्णता दर है, मतलब पीछे है। तो पहला गलत है, दूसरा सही है, B option. Question number forty nine देखते हैं। बजट 2023-24 में घोषित महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पे तीन कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा सही है। तो यह एक निश्चित ब्याज दर वाली लघु बचत योजना है, सही है। यह महिलाओं या लड़कियों के नाम पर पाँच लाख तक की जमा सुविधा की पेशकश करेगा, नहीं। यह महिलाओं के नाम पर दो लाख रुपए तक की जमा सुविधा प्रदान करेगा, पाँच लाख नहीं, दो लाख। तो दूसरा गलत है। तीसरा, इसमें केवल दो साल की अवधि के लिए उपलब्ध कराया जाए, इसे केवल दो साल की अवधि के लिए उपलब्ध कराया जाएगा, ये भी सही है। सात दशमलव पाँच प्रतिशत की निश्चित दर, ब्याज दर पर। तो यहाँ पे पहला, तीसरा सही है, दूसरा गलत है। सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर पचास देखते हैं। कंप्रेस्ड बायोगैस सीबीजी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। सीएनजी की तुलना में इसका कैलोरी मान अधिक होता है। देखिए इसका सीएनजी मान जो है कम होता है, तो पहला वाला गलत है। देखिए कंप्रेस्ड बायोगैस हाइड्रोकार्बन गैसों और वाष्प का मिश्रण है, जिसमें मुख्य रूप से गैसीय रूप से मीथेन होता है, जो जानवरों और पौधों के कचरे के अपघटन से उत्पन्न होता है, जिसे मो-, जिससे मोटर वाहन ईंधन और औद्योगिक अनुप्रयोग के रूप में उपयोग के लिए शुद्ध और संपीड़ित किया जाता है। रासायनिक रूप से सीबीजी जो है कंप्रेस्ड बायोगैस वो सीएनजी के समान है, दोनों संकुचित मीथेन है और समान कैलोरी मान के हैं। तो यहाँ पे दोनों का कैलोरी मान किसी का कम ज़्यादा नहीं, समान है। तो पहला गलत होगा। दूसरा, बजट 2023-24 में प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक और बायोगैस का विपणन करने वाली सभी संगठनों के लिए पाँच परसेंट सीबीजी अधिदेश का प्रावधान है, जिसे नियत समय में पेश किया जाएगा। सही है। एशिया का सबसे बड़ा सीबीजी प्लांट मध्य प्रदेश में है। ये कथन आपका सही नहीं है। एशिया के सबसे बड़े सीबीजी प्लांट का उदाहरण पंजाब के संगरूर के लहरा गागा में किया गया। तो पहला गलत है, तीसरा गलत है, दूसरा केवल सही है, बी ऑप्शन। अगला है, जनजाति कार्य मंत्रालयों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा गलत है। मंत्रालय के निर्माण से पहले जनजातीय मामलों को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा नियंत्रित किया जाता था। देखिए, जनजातीय मामलों के मंत्रालय की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के विभाजन के बाद अनुसूचित जनजातियों के एकीकृत सामाजिक आर्थिक विकास की दिशा में अधिक केंद्रित दृष्टिकोण प्रदान करने के उद्देश्य से की गई थी। तो तो मंत्रालय के निर्माण से पहले जो है ये देखती थी। एक सेकेंड, तो एक सेकेंड यहाँ पे देखिए, इसके गठन के पहले जो है इसके कार्यों को अलग-अलग अलग-अलग समय पर अलग-अलग मंत्रालयों द्वारा किया जाता था, ना कि किसी एक के द्वारा। पहला गलत होगा। दूसरा, पीएमजी बैन योजना 2019 में जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक योजना है। पीएमजी बैन अर्थात जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल आवास निवारण योजना इसका नाम है। यह जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तहत एक योजना है जो लिग्नोसेलुलोज, बायोमास और अन्य नवीकरणीय फीडस्टॉक का उपयोग करके एकीकृत बायोएथेनॉल परियोजना को वित्तीय सहायता प्रदान करती है। तो पहला वाला गलत है, दूसरा सही है, तो आपका कौन सा गलत है? तो ए ऑप्शन। केन्द्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में पूंजी निवेश परिव्यय को बढ़ा करके कितना कर दिया गया है? इसे 10 लाख करोड़ रुपए, 33% की वृद्धि के साथ, 33% की वृद्धि के साथ 10 करोड़ रुपए कर दिया गया, 10 लाख करोड़। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार युवा उद्यमियों द्वारा कृषि स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए किस कोष की स्थापना की जाएगी? तो कृषि त्वरक कोष की, कृषि त्वरक कोष की स्थापना की जाएगी, एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड। अगला है क्वेश्चन नंबर 54 देखते हैं। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार कृषि ऋण लक्ष्य को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इसे बढ़ाकर के 20 लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है। कितना? 20 लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार कितने नए नर्सिंग कॉलेज खोले जाएंगे? तो 157, कितने? 157 नर्सिंग होम कॉलेज खोले जाएंगे। देखिए, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार वर्ष 2014 से स्थापित मौजूदा 157 चिकित्सा महाविद्यालयों के साथ ही 157 नए खोले जाएंगे। 157 पहले से हैं और 157 और खोले जाएंगे। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या शेष जो है सत्य हैं? तो यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं। पहला, महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र एक लघु बचत योजना को मार्च 2025 तक दो साल की के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। ये कथन सही है आपका। दूसरा, वरिष्ठ नागरिक बचत योजना के लिए अधिकतम जमा सीमा 15 लाख रुपए से बढ़ाकर 30 लाख लाख रुपए की जाएगी, ये भी सही है। दो के दोनों कथन यहाँ पर सही हैं, तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 57 देखते हैं। बजट अनुमान 2023-24 में राजकोषीय घाटा जीडीपी के कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो ये 5.9 परसेंट, फाइव पॉइंट नाइन परसेंट रहने का अनुमान है। अगला है वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के, के उत्तर प्रदेश की वित्त मंत्री के बजटीय भाषण के अनुसार उत्तर प्रदेश की वर्तमान जनसंख्या कितनी है? लगभग 24 करोड़, लगभग 24 करोड़ है। जबकि 2011 का जो गणना है उसके अनुसार प्रदेश की जनसंख्या कितनी है? 19 करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार दो सौ सॉरी तीन सौ इकतालीस। और उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत है। अगला निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, बताना है इसमें असत्य कथन कौन सा है। देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का योगदान 10 परसेंट से अधिक है।
तो पहला कथन आपका गलत है क्योंकि आठ परसेंट है। कितना है? आठ परसेंट है। तो पहला गलत होगा। दूसरा, वैश्विक मंदी के दौर में उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था की विकास दर उत्साहजनक रही है? नहीं, उत्साहजनक नहीं थी। वर्ष 2021-22 में प्रदेश के जीएसडीपी में 16.8 परसेंट की वृद्धि हुई थी, जो देश की विकास दर से अधिक रही है। तो पहला वाला तो गलत है, दूसरा सही है, मतलब दूसरा सही है, जबकि वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए जीएस जीएसडीपी जो में वृद्धि दर 10 प्रतिशत अनुमान की गई है या अनुमान की गई है। तो पहला वाला आपका गलत है, एक सेकेंड, पहला गलत है, दूसरा सही है, तो बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं। उत्तर प्रदेश के बजट 2023-24 के अनुसार असत्य कथन कौन से हैं? दो कथन दिए गए हैं। वर्ष 2017 से पूर्व प्रदेश की बेरोजगारी दर चौदह दशमलव चार परसेंट थी, चौदह दशमलव चार परसेंट थी, ये सही है। वर्तमान में यह घट करके चार दशमलव दो परसेंट हो गई है। तो यहाँ पे दो के दोनों कथन सही है, तो डी ऑप्शन। अगला है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में दिनांक 10 से 12 फरवरी 2023 के मध्य यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया गया। इसका सफल, इसको सफल बनाने के लिए सरकार द्वारा देश के कितने शहरों में रोड शो का आयोजन किया गया? तो कुल आठ शहरों में। कितने शहरों में? आठ शहरों में किया गया। मुंबई, बेंगलुरु, हैदराबाद, चेन्नई, दिल्ली, कोलकाता, अहमदाबाद, चंडीगढ़। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू। वर्ष 2022-23 में भारत द्वारा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के क्रम में पूरे भारत में 200 से अधिक बैठकों का आयोजन किया जाएगा, जिसमें उत्तर प्रदेश के शहरों में बैठकों का आयोजन किया जाएगा। कितने शहरों में कितनी बैठकों का आयोजन किया जाएगा? तो देखिए, चार शहरों में 11 बैठकों का आयोजन किया जाएगा। चार शहरों में 11 बैठकों का आयोजन किया जाएगा। तो डी ऑप्शन। चार शहर कौन से होंगे? तो ये आपके चार शहर जो हैं वो हैं लखनऊ, आगरा, वाराणसी, ग्रेटर नोएडा। ध्यान रखिएगा, Lucknow, Agra, Varanasi, Greater Noida. Question number 63, भारतीय कदन कदन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? Indian Institute of Millets Research, ठीक है। तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका हैदराबाद, तेलंगाना के हैदराबाद में स्थित है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर। प्रधानमंत्री पीबीजीटी विकास मिशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों से संबंधित है यह योजना। PVTG, particularly vulnerable tribal groups. केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार इंजीनियरिंग संस्थानों में 5G सेवाओं को विकसित करने हेतु कितनी प्रयोगशालाएं स्थापित की जाएंगी? तो 100 प्रयोगशालाएं। कितनी? 100। आगे चलते हैं 66 नंबर। केंद्रीय बजट 2023-24 से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सत्य है? यहाँ पे दो कथन दिए गए। पहला, प्रधानमंत्री आवास योजना के परिव्यय को छाछठ परसेंट बढ़ा करके सेवेंटी नाइन थाउजेंड उन्यासी हजार करोड़ रुपए से अधिक किया गया है। ये कथन आपका सही है।
दूसरा, रेलवे को 2.4 लाख करोड़ रुपए का पूंजी परिव्यय प्रदान किया गया, ये भी सही, दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार भारत श्री की स्थापना का क्या उद्देश्य है? तो इसका उद्देश्य जो है प्राचीन शिलालेखों का डिजिटलीकरण करना है भारत श्री का, भारत साझा शिलालेख इसका फुल नाम है। आगे चलते हैं। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार राज्यों या संघ राज्य क्षेत्रों को वैकल्पिक उर्वरकों के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए किस योजना की शुरुआत की जाएगी? तो ये योजना पीएम प्रणाम होगी। कौन सी होगी? पीएम प्रणाम योजना। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार नई कर व्यवस्था में व्यक्तिगत आयकर की छूट सीमा बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो ये बढ़ा करके सात लाख रुपए कर दी गई है। केंद्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार सरकार ने अवसंरचना निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए राज्य सरकारों को कितने वर्षों तक ब्याज मुक्त ऋण योजना को एक और वर्ष के लिए जारी रखने का निर्णय लिया है? कितने वर्षों तक ब्याज मुक्त? तो देखिए ये है आपका पचास वर्षों तक ब्याज मुक्त योजना। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देखते हैं। केंद्रीय बजट 2023-24 के में किसानों को प्राकृतिक कृषि अपनाने में सहयोग देने के लिए कितने बायो इनपुट संसाधन केंद्र या केंद्रों की स्थापना की जाएगी? तो ये की जाएगी दस हजार। केंद्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार भारत सरकार को सर्वाधिक धन किस मद से प्राप्त होता है? तो ऋण और अन्य देयताएं से, ऋण और अन्य देयताएं से जो है कितना प्राप्त होता है? चौंतीस परसेंट प्राप्त होता है। इसके बाद जीएसटी और अन्य कर से सत्रह परसेंट, आयकर इनकम टैक्स से जो है पंद्रह परसेंट, निगम कर से कॉर्पोरेट टैक्स से पंद्रह परसेंट। आगे चलते हैं, मतलब सबसे अधिक ऋण और अन्य देता है, फिर वस्तु एवं सेवा कर, फिर आपका आयकर, फिर निगम कर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा असत्य है, गलत कौन सा है। उत्तर प्रदेश ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में उत्तर प्रदेश को तैंतीस दशमलव पाँच करोड़ रुपए के निवेश पर हस्ताक्षर किए गए, सही है। दूसरा, उत्तर प्रदेश कौशल विकास नीति को लागू करने वाला देश का प्रथम राज्य बन गया है उत्तर प्रदेश, सही है। कोई भी गलत नहीं है तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक सेकंड, ये जो है तैंतीस दशमलव पाँच लाख करोड़ है, लाख करोड़ ना कि करोड़ केवल, ठीक है। तो यहाँ पे लाख छूट गया है। नीचे दो कथन दिए गए, कथन कारण वाला प्रश्न है, कथन कारण का प्रश्न है। अब अभिकथन है कि इस वर्ष भारत में आयोजित होने वाला जी ट्वेंटी सम्मेलन उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था और जनता के लिए लाभकारी होगा, सही है। कारण, जी ट्वेंटी सम्मेलनों की बैठकों की मेजबानी उत्तर प्रदेश की बुनियादी ढांचे, सांस्कृतिक विरासत तथा विकास के स्तर और संभावनाओं को दुनिया के सामने प्रदर्शित करने वाला होगा। तो कथन कारण दोनों सही है और व्याख्या भी हो रही थी, इसलिए ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखते हैं। यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 में उत्तर प्रदेश में विभिन्न क्षेत्रों को प्राप्त होने वाले हस्ता या हस्ताक्षरित निवेश प्रतिशत का सही अवरोही क्रम क्या है?
अवरोही क्रम की बात कर रहे हैं, आरोही नहीं, अवरोही मतलब बड़े से छोटे की तरफ। तो सबसे अधिक नवीकरणीय ऊर्जा, फिर इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स, फिर औद्योगिक पार्क और फिर शिक्षा और फिर लॉजिस्टिक है सबसे कम। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। देखिए इसमें नवीकरणीय ऊर्जा का सोलह परसेंट है, इलेक्ट्रॉनिक्स का जो है बारह परसेंट है, औद्योगिक पार्क का ग्यारह परसेंट है, शिक्षा का नौ परसेंट है, लॉजिस्टिक का नौ परसेंट है। तो ये क्रम हो जाएगा आपका। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आरंभ करते हैं। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है आपका कि उत्तर प्रदेश बजट 2023 के अनुसार उत्तर प्रदेश निम्न में से किन योजनाओं के क्रियान्वयन में प्रथम स्थान पर रहा है। तो यहाँ पे छह योजना है। पहला, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, ग्रामीण स्वच्छ शौचालय निर्माण, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योगों की स्थापना, India smart city award contest, smart city mission के अंतर्गत और P M F S portal द्वारा डी बी टी के माध्यम से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से धनराशि हस्तांतरण। इन छह चीज़ों में भारत जो उत्तर प्रदेश है वो पहले स्थान पर है, इसलिए आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला है, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार प्रदेश के डार्क जोन में किसानों को निजी नलकूप कनेक्शन देने पर लगे प्रतिबंधों को समाप्त करने से किसान लाभान्वित हुए हैं। ये कथन आपका सही है। दूसरा, डार्क जोन ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां भूमिगत जल का स्तर औसत से ऊपर होता है। नहीं, डार्क जोन ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां भूमिगत जल का जल स्तर औसत से नीचे रहता है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं। केंद्रीय बजट 2023-24 में चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए कितने अपशिष्ट से धन संयंत्र स्थापित किए जाने की बात कही गई, मतलब कितने जो हैं ये संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। तो ये आपके 500 जो अपशिष्ट से धन संयंत्र यंत्र हैं संयंत्र हैं इनको स्थापित किया जाएगा। कितने? 500, और इसमें कुल 10,000 करोड़ का निवेश होगा। आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय बजट 2023-24, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार सिगरेट पर राष्ट्रीय आपदा आकस्मिक शुल्क को संशोधित करते हुए प्रस्तावित किया गया है। कितना, लगभग कितना किया गया है? तो ये जो है आपका 16%, कितना है? 16% किया गया है। ठीक है, नेशनल डिजास्टर कॉन्टिजेंट ड्यूटी जिसे कहेंगे। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु तो 300 करोड़ रुपए, 300 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई। यह विश्वविद्यालय स्थापित होगा कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के मेरठ में। अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, केंद्रीय योजना और उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में आवंटित धनराशि करोड़ करोड़ में कितनी है। तो देखिए यहाँ पे देखिए पीएम आवास योजना ग्रामीण के लिए नौ हज़ार करोड़, तो वन से मिलाइए। पीएम ग्राम सड़क योजना, पीएम ग्राम सड़क योजना के लिए पाँच हज़ार नौ सौ छाछठ दो से। स्वच्छ भारत मिशन 2.0 तो दो हज़ार सात सौ सात दशमलव आठ छः तीन, अमृत टू पॉइंट जीरो पाँच हज़ार छः सौ सोलह चार, one two three four A option. अगला है उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार प्रयागराज में वर्ष 2025 में महाकुंभ के आयोजन के लिए सरकार ने कितनी धनराशि आवंटित की है? तो कुल 2500 करोड़ रुपए, 2500 करोड़ रुपए की धनराशि आवंटित की है, 2500। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में आगामी वित्तीय वर्ष में किसानों को निजी नलकूपों के माध्यम से सिंचाई के लिए बिजली बिल में कितने प्रतिशत की छूट का प्रस्ताव किया गया है? तो 100% छूट दी जाएगी, एक तरीके से ये फ्री हुई। तो यहाँ पे आगे चलते हैं और यहाँ ध्यान रखिए, इसके साथ ही उत्तर प्रदेश जो है किसानों को मुफ्त बिजली देने वाला देश का छठा राज्य बन गया है। अगला है कथन कांड का प्रश्न है, कथन कांड का प्रश्न है, कथन है कि यूएस फेडरल रिजर्व द्वारा दरों में की गई वृद्धि की गई वृद्धि ने अमेरिकी बाजारों में पूंजी आकर्षित की है। तो ये आपका कथन सही है। दूसरा कारण, इससे अधिकांश मुद्राओं के मुकाबले डॉलर का मूल्य कम हो गया, नहीं, इससे अधिकांश मुद्राओं के मुकाबले डॉलर का मूल्य अधिक हो गया है। तो कथन सही है, कारण गलत है, तो इसलिए सी ऑप्शन आपका ए सही, आर गलत। आर्थिक समीक्षा 2023 के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर हमें यहाँ पर विचार करना है। आपके दो कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से सत्य कथन कौन सा है। तो पहला है कि मौजूदा डॉलर के मापदंड के अनुसार भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, ये कथन सही है। आगामी मार्च तक भारत की नॉमिनल जीडीपी लगभग 3.5 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर होगी, ये भी कथन आपका सही है। दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, इसलिए आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है भारत के बजट 2023 के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से असत्य कथन कौन सा है, कौन सा कथन जो है वो आपका असत्य है। एक सेकेंड, हम्म, तो यहाँ पर देखिए आपका पहला कथन, असत्य कथन बताना। पहला है कि चालू वर्ष, चालू वर्ष का भारत की आर्थिक समृद्धि दर सात परसेंट रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है, तो ये सही है, पहला कथन तो आपका सही है। दूसरा, सभी प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में केवल यूएसए की समृद्धि दर भारत से अधिक है, नहीं, ये कथन गलत है। देखिए भारत सभी प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में सबसे अधिक दर से वृद्धि वाली अर्थव्यवस्था है, अमेरिका से भी अधिक। तो यहाँ पे पहला सही, दूसरा गलत है, तो कौन सा सत्य है? दूसरा अर्थात B option. Question number 87 देखते हैं। 87 है कथन कांड का, कथन कांड का प्रश्न है। कथन है कि भारत की अर्थव्यवस्था और अधिक औपचारिक हो गई है, और अधिक औपचारिक हो गई है, ये कथन आपका सही है।
तो ये औपचारिक मतलब फॉर्मलाइज हो गई है। कारण क्या है? वर्ष 2022 में यूपीआई के माध्यम से, यूपीआई के माध्यम से 126 लाख करोड़ रुपए डिजिटल भुगतान किए गए हैं। तो कथन कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी सही है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं। केन्द्रीय बजट 2023 में वित्त मंत्री ने बजट की को कितनी प्राथमिकताएं, बजट की कितनी प्राथमिकताएं बताई हैं? कुल सात प्राथमिकताएं बताई। कितनी? सात प्राथमिकता बताई। कौन कौन सी? पहला देखिएगा, समावेशी विकास, दूसरा अंतिम व्यक्ति तक पहुंच, तीसरा अवसंरचना एवं निवेश, चौथा सक्षमता को सामने लाना, पांचवा हरित विकास, छठा युवा शक्ति, सातवां वित्तीय क्षेत्र। 89 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में घोषित उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य प्रदेश से जुड़े प्रवासी भारतीयों द्वारा अपने पैतृक गांव में स्कूल, कॉलेज, अस्पताल बनवाना, ठीक है। राज्य जो है इस राज्य सरकार इसके लिए स्थान उपलब्ध कराएगी। आगे बात करते हैं उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 चौबीस के अनुसार निम्न में से किस स्थान पर वेद विज्ञान अध्ययन केंद्र की स्थापना का प्रस्ताव है? तो नैमिषारण्य में। कहाँ पर? नैमिषारण्य में स्थापित किया जाएगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न 91 नंबर, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मनरेगा में प्रथम स्थान पर रहा है? तो ये है आपका उत्तर प्रदेश, पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश रहा है। अगला है 92 नंबर क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से जो है कथन सत्य है? तो यहाँ पर देखिए दो कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से सत्य कौन सा है। पहला, 2.0 लाख करोड़ रुपए पूंजीगत व्यय के लिए प्रस्तावित है इसमें, तो ये कथन सही नहीं है क्योंकि 1.1.87 लाख करोड़ रुपए पूंजीगत व्यय के लिए प्रस्तावित है। पहला गलत हो गया। दूसरा, झांसी एवं चित्रकूट लिंक एक्सप्रेसवे का निर्माण प्रस्तावित है। तो दो नए झांसी एवं चित्रकूट लिंक एक्सप्रेसवे का ऐलान किया गया है, तो पहला गलत है, दूसरा सही है। तो सत्य कौन सा है? A option. आगे चलते हैं, इसमें एक सेकंड, इसमें सत्य कौन सा है? सत्य तो दूसरा वाला है ना, पहला गलत है, दूसरा सही है, तो बी ऑप्शन। अगला है, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार कितने युवाओं को रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया है? तो कुल दो करोड़ लोगों को, दो करोड़ लोगों को रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया है। 94 नंबर, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में निम्नलिखित में से किस शहर को मॉडल सोलर सिटी के रूप में विकसित करने का प्रस्ताव है? तो अयोध्या को। अगला है, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में से किस स्थान पर साइंस सिटी एवं नक्षत्रशाला की स्थापना का प्रस्ताव है? तो ये दो जगह पे, वाराणसी और आगरा, वाराणसी और आगरा में, ठीक है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा।
अगला है 95 96 नंबर, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना है? तो उत्तर प्रदेश का योगदान आठ प्रतिशत से अधिक है। कितना है? <clears throat> आठ प्रतिशत से अधिक है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह, सॉरी, इक्कीस बाईस में प्रदेश के जीएसडीपी में सोलह दशमलव आठ परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई, जो देश की विकास दर से अधिक रही है। अगला है उत्तर प्रदेश बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार कितनी महिला पीएससी बटालियन का गठन किया जाना है? तो कितनी का किया जाएगा? ये कुल तीन पीएससी, महिला पीएससी बटालियन का गठन किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं, 98 नंबर देखते हैं। तो ये है आपका उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सत्य है? दो कथन दिए गए हैं, इनमें सत्य कथन हमें बताना है। तो पहला, उत्तर प्रदेश में कोरोना से बचाव हेतु 39.20 करोड़ से अधिक वैक्सीनेशन डोज लगाए गए, ये कथन सही है। इस संदर्भ में उत्तर प्रदेश का पूरे देश में दूसरा स्थान रहा है, नहीं पहला स्थान रहा है, दूसरा नहीं, तो पहला सही है दूसरा गलत है, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार इंक्यूबेटर्स को बढ़ावा देने तथा स्टार्टअप के लिए सीड फंड हेतु कितनी धनराशि की व्यवस्था की गई है? तो सौ करोड़ रुपए की, कितनी? सौ करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। उत्तर प्रदेश बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार वर्ष 2022 में उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर कितनी रही है? 4.2 परसेंट रही। कितनी? 4.2 परसेंट। देखिए वर्ष 2017 से पूर्व उत्तर प्रदेश की बेरोजगारी दर कितनी थी? 14.4 परसेंट थी, या 2022 में घट करके लगभग 4.2 परसेंट रह गई है। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण द्वारा कितने एकड़ भूमि पर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सिटी की स्थापना की जा रही है? तो कितने एकड़ पर स्थापित की जा रही है? तो एक हज़ार एकड़ पर, ठीक है, एक हज़ार एकड़ पे ये स्थापित की जा रही है। आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कृषि योग्य भूमि कितनी है? तो ये है एक सौ अट्ठासी दशमलव चार लाख हेक्टेयर, एक सौ अट्ठासी दशमलव चार लाख हेक्टेयर है। अगला, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार राज्य का राजकोषीय घाटा, राज्य कोषीय घाटा तथा फिस्कल डेफिसिट कितना है? तो ये आपका चौरा चौरासी दशमलव एक सेकंड, ये हाँ चौरासी हजार आठ सौ तिरासी दशमलव एक छः करोड़ रुपए, चौरासी हजार आठ सौ तिरासी दशमलव एक छः करोड़ रुपए राजकोषीय घाटा जो है वो अनुमानित है। अगला है मतलब राज्य के सकल घरेलू उत्पाद का। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में से किस स्थान पर नाइट सफारी पार्क की स्थापना के लिए 50 करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है? तो ये लखनऊ में, कहाँ पर? लखनऊ स्थित कुकरैल वन क्षेत्र में।
105 105 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार किस वर्ष तक प्रदेश में वनावरण एवं वृक्षावरण 15 प्रतिशत तक किए जाने का लक्ष्य रखा गया है? तो 2030 तक। कितना है? 2030 तक किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में वनावरण एवं वृक्षारोपण प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? 9.23 है। इसे 15 परसेंट तक ले जाना है। आगे चलते हैं और यहाँ ध्यान रखिए, वर्षा काल 2023 में वृक्षारोपण हेतु 35 करोड़ पेड़ लगाने का लक्ष्य रखा गया है। अगला है 106 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 106 नंबर, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार वर्ष 2022 में राज्य में कुल कितने विदेशी पर्यटकों का आगमन हुआ? तो चार लाख दस हजार से अधिक, चार लाख दस हजार से अधिक इतनों का आगमन यहाँ पर हुआ। आगे चलते हैं, विदेशी पर्यटकों की बात की जा रही है। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार दुग्ध उत्पादन, गन्ना एवं चीनी उत्पादन तथा एथेनॉल की आपूर्ति में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान रहा है? तो उत्तर प्रदेश का पहला स्थान रहा है। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में ऑपरेशन कायाकल्प हेतु कितने रुपए की व्यवस्था की गई है? तो एक हजार करोड़, कितने की? एक हजार करोड़ की व्यवस्था की गई है ऑपरेशन कायाकल्प। तो देखिए, ऑपरेशन कायाकल्प समझ लीजिए क्या है कि इसके अंतर्गत बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों में अवस्थापना सुविधाओं का विकास एवं उन्हें स्मार्ट विद्यालयों के रूप में विकसित करने की कार्य योजना है। अगला है उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार जेवर तथा अयोध्या में निर्माणाधीन अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का कार्य पूर्ण हो जाने के बाद प्रदेश में कुल कितने अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट क्रियाशील हो जाएँगे? कुल पाँच हो जाएँगे। कितने हो जाएँगे? कुल पाँच हो जाएँगे। जेवर तथा अयोध्या का जो निर्माणाधीन है ये पूरा होने पर, इसके पहले मतलब तीन है। अगला है जलदूत ऐप किस उद्देश्य से जारी किया गया है? तो इसे जो है कुओं द्वारा जल स्तर की माप के लिए इसे जो है विकसित किया गया है, जारी किया गया है। क्वेश्चन नंबर 111 देखते हैं। <clears throat> परियोजना उन्नति का उद्देश्य क्या है? परियोजना उन्नति का उद्देश्य क्या है? तो देखिए, मनरेगा श्रमिकों के कौशल आधार को बढ़ाना, जिससे उनकी आजीविका में सुधार हो सके ताकि वे अपने वर्तमान आंशिक रोजगार से पूर्ण रोजगार की ओर बढ़ सकें। यह परियोजना वित्तीय वर्ष 2020 में शुरू की गई। आर्थिक समीक्षा 2022-23 में वर्णित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए, बताना इनमें से असत्य कथन कौन सा है। तो देखिए, भारत में लगभग 1.2 करोड़ एस एच जी हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं, ये कथन सही है। दूसरा, जिनमें 88% संपूर्ण महिला एस, एस एच जी हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप है, ये भी सही है। तो कोई भी गलत नहीं, इसलिए डी ऑप्शन। भारत में व्यवसायिक अध्ययन के लिए केंद्रीय ब्याज सब्सिडी योजना, केंद्रीय ब्याज सब्सिडी योजना सी एस आई एस किस वर्ष शुरू की गई?
तो इसको वर्ष 2009 में 2009 में प्रारंभ किया गया। द, इसका नाम है इंग्लिश में सेंट्रल इंटरेस्ट सब्सिडी स्कीम। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी एक सौ चौदह देखते हैं। सात से नौ जुलाई 2022 को शिक्षा मंत्रालय, सात से नौ जुलाई 2022 को शिक्षा मंत्रालय द्वारा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी और किसके सहयोग से वाराणसी में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का आयोजन किया गया? तो ये यूजीसी और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के सहयोग से आयोजित किया गया। अगला है, केंद्रीय बजट 2023-24 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से कथन जो है वो असत्य है? असत्य कथन हमें बताना है। तो देखिए, बजट का कुल आकार पैंतालीस दशमलव तीन लाख करोड़ रुपए है, सही है, या पिछले वर्ष से सात दशमलव पाँच परसेंट अधिक है, ये भी आपका सही है। तो यहाँ पे दो के दोनों कथन जो हैं वो सही है। ये अभी तक का सबसे बड़ा बजट रहा है, तो कोई गलत नहीं है, तो डी ऑप्शन। अगला है 116 नंबर क्वेश्चन, दो सूचियां दी गई हैं, दो सूचियां दी गई हैं मंत्रालय और उनको केंद्रीय बजट में आवंटित धनराशि कितनी है। तो देखिए, रक्षा मंत्रालय को 5.944 लाख करोड़, तो दो से मिलाइए। गृह मंत्रालय को 1.96 लाख करोड़, तो वन से मिला दीजिए। ग्रामीण विकास मंत्रालय को 1.6, तो चार से, और सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय को 2.7 लाख करोड़ रुपए, तो थ्री से मिला दीजिए, तो two one four three, two one four three अर्थात सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार वर्ष 2020-21 में महिला श्रम बल सहभागिता दर कितनी रही है? तो ये आपकी पच्चीस दशमलव एक परसेंट रही। कितनी? पच्चीस दशमलव एक परसेंट रही है। जबकि 2018-19 में ये कितनी थी? अट्ठारह दशमलव छः परसेंट की तुलना में महिलाओं के लिए श्रम बल सहभागिता दर दो हज़ार बीस इक्कीस में पच्चीस दशमलव एक परसेंट पर पहुंच गई है, पच्चीस दशमलव एक पर पहुंच गई है। अगला है, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार एमएसएमई की संख्या के दृष्टि से शीर्ष तीन देश कौन से हैं? तो इसमें आप देखें, पहले पे भारत है, भारत है, दूसरे पे चीन, तीसरे पे अमेरिका। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, भारत, चीन और अमेरिका। आगे चलते हैं, केंद्रीय बजट 2023-24 में नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के तहत किस वर्ष तक 50 lakh metric ton green hydrogen का उत्पादन किए जाने का लक्ष्य रखा गया है? तो कब तक? 2030 तक रखा गया है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। केंद्रीय बजट 2023-24 में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के चौथे चरण की घोषणा की गई है। इसके लिए कुल कितने स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित किए जाएंगे? तो कुल 30 स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित किए जाएंगे।
आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 121 देखते हैं। केंद्रीय बजट 2023-24 में तटीय और क्षारीय, तटीय और क्षारीय भूमि वाले क्षेत्रों में मैंग्रोव के पौधारोपण को बढ़ावा देने के लिए किस योजना की शुरुआत की गई है? तो इसका नाम है मिष्टी योजना। कौन सी? मिष्टी योजना। ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। जबकि वहीं जो अमृत धरोहर योजना है, जो बी ऑप्शन में है, अमृत धरोहर योजना, इससे से रामसर साइटों जो वेटलैंड्स हैं उनके संरक्षण की घोषणा की गई है। अगला है, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार किस वर्ष तक सिकिल सेल एनीमिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया? दो हज़ार सैंतालीस तक। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और इसमें जीरो से चालीस वर्ष आयु तक के लोगों को जो है इसमें सम्मिलित किया गया है। केंद्रीय बजट 2023-24 के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से जो है वो सत्य कथन है? तो यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं। पहला, आकांक्षी जिला कार्यक्रम स्पेशल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम की तर्ज पर 500 ब्लॉकों को सम्मिलित करते हुए आकांक्षी आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम की शुरुआत की घोषणा की गई। ये कथन आपका सही है पहला। दूसरा, अगले तीन वर्षों में 7040 एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों के लिए अड़तीस हजार आठ सौ शिक्षकों सहायक कर्मचारियों की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। दो के दोनों कथन सही हैं, इसलिए आपका सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। आगे चलते हैं 124 नंबर, बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में से किस योजना के तहत सीमावर्ती गांवों में पर्यटन के बुनियादी ढांचे का विकास किया जाएगा? तो वाइब्रेंट विलेज योजना के तहत, वाइब्रेंट विलेज योजना के तहत किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 125 देखते हैं। बजट 2023-24 के अनुसार जीएसटी के तहत अभियोजन शुरू करने के लिए कर राशि की न्यूनतम सीमा को एक करोड़ रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? इसे दो करोड़ रुपए कर दिया गया है। एक करोड़ से बढ़ा करके दो करोड़ कर दिया गया है। अगला है, केंद्रीय युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय द्वारा मार्च 2023 में राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन जो है नई दिल्ली में, कहाँ पर? नई दिल्ली में किया गया। इसका विषय वस्तु या थीम क्या थी? एक बेहतर भविष्य के लिए विचार, विश्व के लिए भारत, या इंग्लिश में कहें तो ideas for a better tomorrow, India for the world. आगे चलते हैं। फरवरी 2023 में भारत में मातृभाषा को बढ़ावा देने के लिए, मातृभाषा को बढ़ावा देने हेतु निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध भाषाविद को यूनेस्को के अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? महेंद्र कुमार मिश्र को। किसको? महेंद्र कुमार मिश्र को की गई है, ठीक है, बी ऑप्शन। आगे ये जो है देखिए, ओडिशा के प्रसिद्ध भाषाविद हैं ये महेंद्र कुमार मिश्र जो है उड़ीसा के प्रसिद्ध भाषाविद हैं। इनको यूनेस्को का अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। 128 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यह है कि फरवरी 2023 में वेदांता समूह एवं ताइवानी कंपनी फॉक्सकॉन के द्वारा भारत का प्रथम सेमीकंडक्टर संयंत्र कहाँ स्थापित की जाने की घोषणा की गई है? गुजरात के धोलेरा में, गुजरात के धोलेरा में, ठीक है, ए ऑप्शन।
आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 129, फरवरी 2023 में भारत के प्रथम electron electric AC double decker bus का परिचालन देश के किस शहर में शुरू किया गया? तो इसको जो है आपका मुंबई में, कहाँ पर? मुंबई में प्रारंभ किया गया। और यह जो है बस सीसीटीवी कैमरे एवं स्वचालित दरवाजों से लैस है। अगला है, फरवरी 2023 में किस देश में चक्रवात गैब्रियल के कारण राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई? कहाँ पर की गई? न्यूजीलैंड में की गई है। तो ए ऑप्शन आपका हो जाएगा, ठीक है, न्यूजीलैंड, ए ऑप्शन। फरवरी 2023 में जारी global quality infrastructure index G Q I I से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, बताना सत्य कथन कौन सा है इसमें। तो पहला, इस सूचकांक में जो ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स है, इस सूचकांक में जर्मनी को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि भारत का इस इंडेक्स में दसवां स्थान रहा है। तो दो के दोनों कथन यहाँ पर सही हैं, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। इस सूचकांक में जो है 184 देशों को सम्मिलित किया गया था। आगे चलते हैं, एक सौ चौदह, एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे एक फरवरी 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा नियुक्त किए गए राज्यपाल या उपराज्यपालों के युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ राज्यपाल है, दूसरी तरफ राज्य या केंद्र शासित प्रदेश दिए गए हैं। तो इसमें देखिए फागू चौहान मेघालय के सही है, रमेश बैस महाराष्ट्र, शिव प्रताप शुक्ल हिमाचल प्रदेश, परंतु लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जो हैं ये सिक्किम के राज्यपाल नियुक्त किए गए। कहाँ के? सिक्किम के। तो ये डी वाला आपका सही नहीं है। और सीवी राधाकृष्णन को झारखंड का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। आगे चलते हैं, जनवरी 2023 में जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2022 में भारत का स्थान कौन सा रहा है? तो भारत का स्थान जो है 85वां था। कितना था? 85वें नंबर पे रहा है। देखिए इससे पहले 2000 जो बाईस वाला ये 21 का सूचकांक था उसमें भी भारत जो है 85 नंबर पे ही था। और इसे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है। और इसमें डेनमार्क जो है सबसे पहले स्थान पर है, मतलब सबसे कम भ्रष्टाचार डेनमार्क में है और सबसे अधिक भ्रष्टाचार या सबसे लोअर पोजीशन पे आपका यमन है। आगे चलते हैं, जनवरी 2023 में right to sight, right to sight vision उद्देश्य के साथ अंधता नियंत्रण के लिए पॉलिसी लागू करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा बना है? तो ये है राजस्थान, सी ऑप्शन। देखिए इस पॉलिसी के तहत राज्य के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों में अनिवार्य रूप से क्रेटा क्रेटोप्लॉसी के राटोप्लॉसी सेंटर एवं आई बैंक स्थापित किए जाएंगे। आगे चलते क्वेश्चन नंबर 135 देखते हैं। जनवरी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय भारत सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर संपन्न हुआ? तो इसका आयोजन जो है बंगलुरु में, कर्नाटक के बेंगलुरु में संपन्न हुआ।
आगे चलते हैं, देखिए इसको थोड़ा समझ लें। इस सम्मेलन का आयोजन प्रौद्योगिकी नीति के क्षेत्र में महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा कराने हेतु अंतर्राष्ट्रीय टेक्नोलॉजी लॉ एसोसिएशन द्वारा किया गया। 136 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से किस तिथि को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया गया? तो कब मनाया गया? ये 16 जनवरी 2023 को, 16 जनवरी 2023 को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया गया। इसकी घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वर्ष 2022 में की गई थी। इस दिवस को मनाए जाने का उद्देश्य स्टार्टअप की संस्कृति को देश के दूरदराज क्षेत्रों में ले जाना था। आगे चलते हैं, 137 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। जनवरी 2023 में राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ पर, कहाँ पर किया गया? तो ये गुजरात के अहमदाबाद में, गुजरात के अहमदाबाद में किया गया। इसका थीम क्या था? फोकस थीम, फोकल थीम स्वास्थ्य एवं भलाई हेतु पारिस्थितिकी तंत्र की, तंत्र को समझना, स्वास्थ्य एवं भलाई हेतु पारिस्थितिकी तंत्र को समझना, या इंग्लिश में कहें तो understanding ecosystem for health and wellbeing. आगे चलते हैं, जनवरी 2023 में देश के सबसे बड़े बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो इसका उद्घाटन जो है आपका बिहार के पटना में। कहाँ पर? बिहार के, नहीं नहीं एक सेकंड, बिहार के पटना में नहीं है, उड़ीसा के राउरकोल, राउरकेला में, ठीक है, उड़ीसा के राउरकेला में इसका उद्घाटन किया गया 5 जनवरी 2023 को, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी के द्वारा। आगे चलते हैं, भारत एवं किस देश की सेनाओं के मध्य प्रथम संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन वन का आयोजन जनवरी 2023 में किया गया? तो भारत और मिस्र के मध्य में साइक्लोन प्रथम का आयोजन किया गया। इस 14 दिवसीय अभ्यास का आयोजन राजस्थान के जैसलमेर में किया गया था। क्वेश्चन नंबर 140 देखते हैं। स्काई हॉक, स्काई हॉक है भारत का क्या? तो ये भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन है, 5G सक्षम ड्रोन है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ए ऑप्शन, तो इसको ध्यान रखिएगा। स्टार्टअप कंपनी आईजी ड्रोन ने इसका विकास किया है। यह ड्रोन वर्टिकल टेक ओवर एवं लैंडिंग में सक्षम है। एक सौ इकतालीस दिसंबर 2022 में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा निम्नलिखित में से किस राज्य में केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण संस्थान की आधारशिला रखी गई है? तो ये रखी गई है कर्नाटका में। कहाँ पर? कर्नाटका में रखी गई है, कर्नाटका के देवनहल्ली में। आईसीसी अवार्ड 2022 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर या युग्मों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन अवार्ड के बारे में दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए, वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी बाबर आजम, वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी नताली स्कीवर और वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पुरुष टेस्ट खिलाड़ी बेन स्टोक्स। ये तीनों के तीनों सही हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा।
आगे चलते हैं 143 जनवरी 2023 में अट्ठारहवें विश्व संस्कृत सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ संपन्न हुआ? तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में, ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में इसका आयोजन किया गया। ये अट्ठारहवें नंबर का था, संस्करण था। इसका आयोजन International Association of Sanskrit Studies I triple S के द्वारा किया गया। अगला है जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से किस में से किन्हें के के बिरला फाउंडेशन द्वारा बत्तीसवीं जी डी बिरला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो नीलेश बी मेहता को, नीलेश बी मेहता, अर्थात ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। देखिए, यह पुरस्कार उन्हें वायरलेस कम्युनिकेशन के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान हेतु दिया गया है। इस पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? ये जो जी डी बिरला पुरस्कार है 1991 में हुई थी। दिसंबर 2022 में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला देश का प्रथम राज्य बन गया है? तो ये है आपका तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु ने प्रारंभ किया है। इसका प्रथम लक्ष्य जो है, सॉरी, इसका प्रमुख लक्ष्य जो है वर्ष 2070 के राष्ट्रीय लक्ष्य को बहुत पहले से बहुत पहले जो है कार्बन तटस्थता का लक्ष्य हासिल करना है। तो आगे चलते हैं, यहाँ ईयर याद रखिए 2070 है। क्वेश्चन नंबर 146 देखते हैं। दिसंबर 2022 में प्रतिष्ठित अमेरिकी पत्रिका फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व की उच्च भुगतान पाने वाली 25 महिला एथलीटों की सूची जारी की। इस संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जापान की टेनिस खिलाड़ी नाओमी ओसाका इस सूची में शीर्ष स्थान पर है। तो हमें सत्य कथन चुनना है, तो ये सत्य नहीं है। इसमें देखिए शीर्ष पर कौन है, एक सेकेंड, इसमें शीर्ष, हाँ जापान, एक सेकेंड, जापान की जो नाओमी ओसाका है शीर्ष पर, पहला सही है। दूसरा, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ने इस सूची में बारहवां स्थान हासिल किया, ये भी सही है। दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है और इस प्रकार से सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नाओमी ओसाका जो है तीन साल से पहले नंबर पे, पहले नंबर पे या शीर्ष पर है। आगे चलते हैं एक सौ सैंतालीस नंबर, दिसंबर 2022 में निम्नलिखित में से किस एक आयोग का गठन उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण हेतु किया गया है? तो ये आपका कौन सा है? अवतार सिंह आयोग। कौन सा आयोग है? अवतार सिंह आयोग है इसका नाम, अवतार सिंह आयोग। देखिए दिसंबर 2022 में अवतार सिंह आयोग का गठन उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण हेतु किया गया। इस आयोग के अध्यक्ष सहित, इसमें आयोग के अध्यक्ष सहित कुल पाँच सदस्य होंगे। इन पांचों में एक अध्यक्ष होगा। जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य ने सभी पात्र खातों में डिजिटल बैंकिंग सक्षम करने वाला प्रथम राज्य होने की घोषणा की है? ये घोषणा केरल द्वारा की गई है।
किसने की है? केरल ने की है, ठीक है। सात जनवरी 2023 को इसकी घोषणा की गई है वहाँ के मुख्यमंत्री के द्वारा। जनवरी 2023 में आर बॉनी आर बॉनी ग्रैनिवल ग्रेविनल ने वर्ष 2022 का मिस यूनिवर्स खिताब जीत लिया है। वह किस देश की निवासी हैं? तो ये अमेरिका की, कहाँ की हैं? अमेरिका की निवासी हैं। इस सौंदर्य प्रतियोगिता का जो आयोजन है कहाँ हुआ था? यूएसए के लुसियाना प्रांत में हुआ था। अगला है, जादुई पिटारा के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा यह से सत्य है? तो देखिए, पहला, यह एक खेल आधारित शिक्षण अध्यापन सामग्री है। शिक्षण शिक्षण अध्ययन सामग्री है। देखिए, यह एक खेल आधारित शिक्षण अध्ययन सामग्री है, ये कथन आपका सही है। इसे तीन से आठ वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए प्रारंभ किया गया है, ये भी सही। फरवरी 2023 में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। तो यहाँ पर ये दो के दोनों कथन यहाँ पर सही हैं। तो सत्य पूछा है तो सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।